Hi everyone, welcome to JR Talks YouTube channel. I am your friend Rahul Jaiswal. तो दोस्तों अगर आप भी एक स्टूडेंट हो, खासकर आप लोग का अगर सब्जेक्ट Science है, तो यार मैं आपको एक चीज बोलता हूं कि अगर आप आज का वीडियो देख लेते हो तो Science का जो डर आपके अंदर है ना वो निकलने वाला है। क्योंकि जो बच्चे, देखो यार बहुत सारे बच्चे मुझे मैसेज करते रहते हैं कि सर मुझे इस सब्जेक्ट में डर लग रहा है, ये सब्जेक्ट का प्रिपरेशन नहीं होता है। तो अब कुछ दिन पहले बच्चे लोग का मैथ्स के प्रति काफी ज्यादा डर था, तो मैंने एक वीडियो बना के दिया, उनको बहुत ही पसंद किया बच्चों ने, काफी ज्यादा अच्छा रिस्पॉन्स आया और काफी ज्यादा बच्चों को उससे हेल्प मिल रहा है कि यार बच्चे मैथ्स में बेटर कर पा रहे। तो कुछ बच्चों का ऐसा भी था कि सर हम Science पढ़ने बैठते हैं तो हम याद तो कर लेते हैं क्वेश्चन के आंसर्स को, फिर बाद में भूल जाते हैं। वीडियोस हम आप, आपके देखते हैं, कंसेप्ट क्लियर हो जाता है, लेकिन एग्जाम में हम कभी-कभी उस चीज को भूल जाते हैं। तो हमें क्या करना चाहिए? मैथ्स का तो चलो डर थोड़ा निकल गया, ये जो Science का जो डर है ना उसको कैसे निकाला जाए। तो चलिए आइए इस टॉपिक पे डिस्कस करेंगे। तो जो टॉपिक हमारा आज है वो है दोस्तों Science का स्टडी का जो फियर है आप लोग कैसे हटाए, कैसे उसको निकाले और अच्छे से अच्छा मार्क्स आपके एग्जाम में Science में लेकर आए, तो वो कैसे पॉसिबल हुआ होगा, तो चलो इस वीडियो में हम फटाफट से डिस्कस करेंगे। ओके, तो तैयार है आप लोग फटाफट से डिस्कस करने के लिए? तो सबसे पहली बात क्या है वो टॉपिक? टॉपिक तो है कि Science का Fear Kaise Hataye। लेकिन मैं आपको एक चीज बोलता हूं कि अगर यही सेम चीज अगर आप बाकी सब्जेक्ट्स पे भी अप्लाई करोगे तो डेफिनेटली पॉजिटिव रिजल्ट ही आपको देखने मिलेगा। और एक और चीज होता है कि कितना भी हार्डवर्क कर लो, लेकिन अगर आपके अंदर कंसिस्टेंसी नहीं है तो यार कोई चीज आप कर नहीं सकते लाइफ में। क्योंकि क्या होता है ना कि हम कोई भी चीज अच्छा करते हैं, जोश में करते हैं, जैसे एग्जांपल के तौर पे जिम करने उतरते हैं तो आप जोश होता है यार मैं बॉडी बना लेगा, बॉडी बना लेगा, पंद्रह दिन बीस दिन करते हैं, लेकिन उसके बाद उनका पूरा जो जोश होता है वो ठंडा हो जाता है। क्योंकि एक इंसान की फितरत होती है कि वो जल्दी हार मान जाता है, ठीक है ना। लेकिन हार नहीं मानना है आपको। हो सकता है एक महीना लग जाए, हो सकता है दो महीना लग जाए, लेकिन अगर आप कंसिस्टेंट रहोगे, अपने गोल्स के प्रति आप मेहनत करते रहोगे, तो मैं आपको एक आश्वासन देता हूं कि आपका मनचाहा रिजल्ट आपको मिलेगा। लेकिन उसके लिए कंसिस्टेंटली आपको उतना स्मार्ट तरीके से हार्डवर्क करना है, ठीक है। तो चलिए क्या टॉपिक है, जैसे मैंने बोला कि बहुत सारे पॉइंट्स हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जो टॉपिक है हमारा पॉइंट जो है कि ऑलवेज मेक सेल्फ नोट्स। ये क्या है एक चीज, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है ये कि आपको खुद का नोट्स खुद बनाना है। अब आप बोलेंगे कि सर बहुत सारे तो चीजें मार्केट में अवेलेबल है, बस जाके यार सौ रुपया देना है और जाके खरीद के लाना है। यस अवेलेबल है, उससे आप पढ़ो भी। लेकिन मैं आपको एक चीज बोलता हूं कि आप मार्केट से जो भी नोट्स खरीद के ला रहे हो या फिर जो भी आप क्लासेस में जा रहे हो वहां से नोट्स मिल रहा है, मान लो ऑनलाइन से आपको कहीं ना कहीं नोट्स मिल रहा है, लेकिन ये सभी नोट्स तो अवेलेबल है, लेकिन जब आप खुद स्टडी करने बैठते हो तो आप अपना एक नोट बना के चलो, यानी कि एक नोटबुक ले लो, ठीक है, एक बड़ा सा लॉन्ग बुक खरीद लो, एक मोटा सा डायरी ले लो। आप जो भी चीज आप पढ़ रहे हो, मान लो यूट्यूब से वीडियोस देख के पढ़ रहे हो, आपके सामने आपका जो मार्केट से खरीदा हुआ नोट्स है, जो भी पब्लिकेशन हाउस का है वो आप ले रहे हो, तो उसके थ्रू आप सभी को कंपेयर करके एक खुद का वर्जन ऑफ नोट्स क्रिएट करोगे। क्योंकि अगर जब आप करोगे ऐसा तो आपके दिमाग में वो चीज चल रही होगी। Because एक आपने कहावत सुना होगा कि writing is a slow form of memory.
कोई भी चीज जब आप लिखते हो ना तो वो स्लोएस्ट फॉर्म में जाता है, क्योंकि आपने कोई भी चीज सुना अगर तो आपने सुना तो फटाक से सुना, आपके दिमाग में वो बहुत फास्ट गया। लेकिन जब आप लिख रहे हो तो मान लो एक सेंटेंस आप लिख रहे हो तो उसको लिखने में एक मिनट लगा होगा आपको, तो वो एक मिनट तक आपके दिमाग में जाएगा। तो इसका मतलब जब भी हम लोग कोई चीज लिखते हैं तो वो चीज ज्यादा समय तक दिमाग में रहता है। तो सोचो कि अगर आप कोई चीज याद करने बैठ रहे हो या फिर कोई चीज समझने बैठ रहे हो और साथ में उसको लिखते भी जा रहे हो तो आपका कितना अच्छी तरीके से उसका लर्निंग होगा। यानी कि वाइल प्रिपेयरिंग द नोट्स, जब आप खुद का नोट्स बना रहे होंगे तब भी आपका लगभग थर्टी टू फोर्टी परसेंट आपका वो जो लिखा हुआ चीज है आपके सबकॉन्शियस माइंड में जा रहा होगा। बस करना क्या होगा, जब आपका एक बार नोट्स बन जाएगा तो उसको एक बार अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। तो देखो कितना फास्ट तरीके से याद होगा और आपका खुद का लिखा हुआ रहेगा, आपके हैंडराइटिंग में लिखा हुआ रहेगा, तो और ज्यादा मजा आएगा आपको पढ़ने में। क्योंकि क्या होता है ना कि हमारा एक मेंटालिटी कैसे काम करता है, अगर वो हमारा हाथ का हो तो अच्छे से पढ़ पाते हो। आपके साथ ऐसा हुआ है क्या कि आप किसी दूसरे का नोटबुक मांग के लाओ और उसको याद करने बैठो तो आपको जल्दी याद नहीं होगा, लेकिन वही आपके हैंडराइटिंग में लिखा हुआ चीज रहेगा तो आपको फटाफट याद होगा, बिकॉज ये साइकोलॉजी पे काम करता है। हमारा दिमाग जो होता है ना पूरा साइकोलॉजिकल है। तो आपको खुद का नोट्स खुद ही बनाना है जब भी आप कोई चीज का पढ़ रहे हो या फिर कोई भी वीडियोस आप देख रहे हो, ठीक है, जिसको हम लोग हैंड रिटन नोट्स भी बोलते हैं। तो आपका एक खुद का हैंड रिटन नोट्स भी तैयार हो जाएगा, जो कि आपको लास्ट मोमेंट में तो और ज्यादा काम आएगा, क्योंकि खुद का बनाया हुआ नोट्स में आपको पता रहेगा कि क्या सही है क्या गलत है, कितना आपको पढ़ना है कितना नहीं पढ़ना है। तो जब आप लास्ट में एग्जाम के एक दिन पहले दो दिन पहले जब उसी चीज को पढ़ने बैठोगे तो आपको और ज्यादा ईजी लग रहा होगा और, और फास्ट तरीके से आप लर्न कर पाओगे। यह था पहला पॉइंट। दूसरा, highlight all the important and key concept. जब भी आप science पढ़ने बैठ रहे हो तो इसमें बहुत सारे कंसेप्ट होते हैं। अब मान लो जनरेटर है, टेंथ स्टैंडर्ड का एक टॉपिक है, इलेक्ट्रिक मोटर, जनरेटर। अब जनरेटर काम कैसे करता है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कैसे होती है, मैग्नेट्स के अराउंड में कंडक्टर कैसे घूमता है, फिर कंडक्टर के अराउंड में मैग्नेट्स कैसे घूमता है, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म क्या होता है, ये अगर आपने वीडियोस देखे तो कंसेप्ट समझ में आ गया। लेकिन जब आप कंसेप्ट समझ रहे थे तो क्या आपने उसको लिखा, अच्छा कि when the magnet is rotating around the conductor और the conductor is rotating around the magnet, तब जाके बिजली प्रोड्यूस होती है। तो आपके दिमाग में वो कंसेप्ट छप गया क्योंकि आपने उसको लिखा, आपने उसका एक डायग्राम बना लिया या फिर आपने उसका एक फ्लो चार्ट टाइप तैयार करके उसको लर्न करने की कोशिश की, तो इससे आपको फास्ट तरीके से लर्न होगा। तो कोई भी चीज जब आपको लगे कि ये इंपॉर्टेंट है तो उसको अंडरलाइन कर लो। एक हाईलाइटर आता है अलग अलग कलर का, मार्केट में मिलता है बीस तीस रुपए का, वो लाओ और उससे अलग अलग कलर में हाईलाइट करो, तो आपको अंदाजा लगेगा कि आपका जो खुद का नोट्स बनेगा ना वो थोड़ा कलरफुल भी बनेगा, अच्छा भी दिखने में लगेगा। और दूसरा कि आपका जो हाईलाइटेड पॉइंट्स रहेगा तो आपको पता रहेगा कि ये पॉइंट्स तो पढ़ना ही पढ़ना है, इस पॉइंट्स को तो रिवाइज करना ही करना है। तो इस तरीके से आप कर सकते हो। नेक्स्ट क्या बोलता है, practice more through diagrams and flow chart. जब भी आप कोई चीज को वापस से प्रैक्टिस करते हो, मान लो कि कोई टॉपिक है, ठीक है ना, science के अंदर, अब आप उसको प्रैक्टिस करना चाहते हो तो हमेशा वापस से उसको याद कर करके रिवाइज कर करके प्रैक्टिस करना तो इंपॉसिबल हो जाएगा। तो आप उसको फ्लो चार्ट बना बना के याद कर सकते हो। अच्छा मैग्नेट है, इस तरीके से काम करता है। अच्छा समझ लो कोई टॉपिक है, एनवायरमेंटल कंजर्वेशन, एनवायरमेंटल कंजर्वेशन में हाँ ये होता है need to conserve water, need to conserve हाँ सॉइल because pollution is more, ये ये करना पड़ेगा। तो ऐसा फ्लो चार्ट बनाओ, उसके रिलेटेड कोई डायग्राम है तो डायग्राम बनाओ, जैसे पार्ट टू का जो बहुत सारे चैप्टर्स है, रिप्रोडक्शन वाला चैप्टर, उसमें डायग्राम वाले बहुत सारे। अच्छा माइटोसिस ऐसा होता है, इसमें क्रोमोसोम ऐसे डिवाइड होते हैं, अच्छा प्रोफेज में ऐसा होता है, अच्छा टीलोफेज में ऐसा होता है। तो ये चीज जब आप प्रैक्टिस करोगे तो बहुत सारी चीजों में आपको डायग्राम्स एंड फ्लो चार्ट से ही आपके दिमाग में वो घूमता रहेगा, क्योंकि हम लोग कोई चीज का जब, जब डायग्राम इमेजिन कर लेते हैं या फिर फ्लो चार्ट, एक नक्शा, एक ब्लू हमारे दिमाग में जब चल रहा होता है, तो चाहे कितने से भी हार्ड से हार्ड क्वेश्चन आने तो हम उसका आंसर अपने लैंग्वेज में लिख पाओगे। तो कुछ नहीं आने से अच्छा कुछ तो आना अच्छा है, इसीलिए हर एक चीज का डायग्राम और फ्लो चार्ट का माध्यम से पढ़ने की कोशिश करो, उससे आपको बहुत इजी लगेगा। नेक्स्ट है बाय हार्ट फॉर्मुलेस। आपको क्या करना है, Science है, फॉर्मुलेस बहुत रहेंगे आप लोग को, जैसे मैथ्स में तो होते ही है, लेकिन मैथ्स के लेवल के नहीं, लेकिन मैथ्स जैसे बहुत सारे फॉर्मुलेस होते हैं, खासकर न्यूमेरिकल वाले चैप्टर, जैसे ग्रेविटेशन हो गया, टेंथ की मैं बात कर रहा हूँ, नाइन्थ में आपका लॉ ऑफ मोशन हो गया, या फिर ऐसे कई सारे वर्क एंड एनर्जी वाले चैप्टर्स में आप गए, ठीक है। उसके यूनिट्स क्या होते हैं, अगर आपको कोई पूछ दिया कि वर्क का यूनिट लिखना है क्या लिखोगे, ठीक है ना, हीट का यूनिट लिखना है क्या लिखोगे, तो ऐसे कुछ यूनिट्स आपको याद करने पड़ेंगे। कंसेप्ट जितने भी है क्या होता है, कौन से प्रिंसिपल के ऊपर काम करता है, जैसे हमने बोला था इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म हो गया, ठीक है ना, फैराडे इक्वेशन हो गया, फैराडे लॉ हो गया, right hand rule, left hand rule, ठीक है, थंब रूल, ये सब चीजें हो गई। इसके अलावा मैकेनिज्म क्या है, मान लो जनरेटर काम कर रहा है, लेकिन उसके पीछे का प्रिंसिपल और मैकेनिज्म कैसा है, जनरेटर में इलेक्ट्रिसिटी कैसे बनती है, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी में क्या होता है, वो सब चीज का मैकेनिज्म आपको पता होना चाहिए। उसके अंदर जो फॉर्मुलेस है, जैसे मैंने दो दो बार लिख दिया मैंने फॉर्मूले, तो फॉर्मुलेस आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। वर्किंग आपको पता होना चाहिए कि मान लो कि जैसे मैंने बोला कि न्यूक्लियर एनर्जी पावर प्लांट है, अब न्यूक्लियर एनर्जी पावर प्लांट का बेसिक वर्किंग मॉडल आपको पता होना चाहिए कि कहां से न्यूक्लियर एनर्जी बनती है, उसमें क्या बम्बार्डमेंट होता है, क्रिप्टॉन क्या होता है, ये सभी चीज आपको पता होना चाहिए। ऑलरेडी हमने लेक्चर्स में पढ़ा रखे हैं ना ये सब चीजें JR Tutorials के चैनल के ऊपर, तो ये सब चीज आपको समझना पड़ेगा। जितना आपका कंसेप्ट क्लियर रहेगा उतना आपको अच्छी तरीके से याद रखने में आसानी होगी। एंड लास्ट पॉइंट ये है कि revision at least two to three times before the exam. आपका जब एग्जाम्स आ रहा होगा, एक या दो दिन बचे होंगे, तो एटलीस्ट आपको क्या करना है, दो से तीन बार आपके पढ़े हुए कॉन्सेप्ट को जो आपने खुद के नोट्स में लिखा हुआ है, पढ़ा हुआ है, उसी चीज को वापस से रिपीट मोड पे आपको याद करना है। याद करना है मतलब दोहराना है उसको, बाकायदा उसके आंसर्स को वापस से लर्न करना है। और जब आप ये करोगे तो जहां पे आपको एक घंटा लगा था वहां पे आपका पांच मिनट लगेगा एक चैप्टर को पढ़ने में, क्योंकि आपको वो सब चीज पहले से ही आता है। तो ये है पावर, ठीक है, सबकॉन्शियस माइंड का पावर होता है, तो उसको यूटिलाइज करो, रिवीजन अपने आप अच्छे तरीके से हो जाएगा और आपके अंदर बहुत कॉन्फिडेंस भी आ जाएगा। क्लियर? तो बस यही था मेरे तरफ से टिप्स जो आपको फॉलो करने हैं। इससे आपका Science तो बेटर हो गई, और अगर यही चीज आप रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट्स में भी अप्लाई करोगे तो आपके बाकी सब्जेक्ट्स भी इंप्रूव होंगे। तो जरूर से करना। मेरी तरफ से यार all the very best to all my dear students. तो अच्छे तरीके से मेहनत करते रहो, पढ़ाई करते रहो, आगे सफलता जरूर मिलेगी, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके जरूर से बताना। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना है, शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ, और फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हो तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे फिर एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.